नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital tv का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जब से सलाखों के पीछे गए हैं, विपक्षी नेताओं की हवाइयां उड़ी हुई है। विपक्ष के तमाम बड़े नेता डरे हुए हैं क्योंकि भ्रष्टाचार पर कार्रवाई हो रही है, इसलिए विपक्ष हैरान है, परेशान है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि अब तक बिल में छुपे तमाम विपक्ष के बड़े नेता जैसे ही केजरीवाल की गिरफ्तारी होती है सामने आते हैं और गिरफ्तारी को लेकर सवाल खड़े करते हैं। ममता बनर्जी कह रही है कि साजिश के तहत अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है। अखिलेश यादव भी सवाल खड़े कर रहे हैं। राहुल गांधी तो केजरीवाल के परिवार वालों को फोन कर उनसे बातचीत कर उनको सांत्वना भी दे रहे हैं। तमाम तरह के सवाल खड़े करने के बीच लेकिन यहाँ पे सवाल ये दिखता है क्योंकि विपक्ष के नेताओं ने सवाल तो खड़ा किया, लेकिन दिल्ली के सड़कों में जो विरोध प्रदर्शन हुआ उसमें विपक्ष के एक भी नेता नजर नहीं आए। हालांकि विपक्षी गठबंधन के तमाम नेता चुनाव आयोग भी पहुंचे, वहां पे शिकायत दर्ज कराई और केजरीवाल की गिरफ्तारी में इंटरफेयर करने की मांग की है। चुनाव आयोग इस पूरे मामले को लेकर आगे क्या करता है वो देखना दिलचस्प होगा। लेकिन सवाल यही है कि आखिर क्यों विपक्ष केजरीवाल की गिरफ्तारी पर चिल्ला रहा है और सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर दिल्ली की राजनीति में इसका असर क्या होगा, कैसे बनेगी आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के बीच में बात। आज इसी मुद्दे पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सर, मेरा सवाल आपसे पहला है कि केजरीवाल की गिरफ्तारी से विपक्ष इतना क्यों चिल्ला रहा है?
देखिए, वो वही बात है, मुंह में राम बगल में छुरी। ये शराब घोटाला की इसका शुरुआत कैसे होता है, किसने कंप्लेंट किया, ओरिजिनल कंप्लेनेंट कौन है? ये कांग्रेस पार्टी के दिल्ली के उस वक्त के अध्यक्ष अनिल चौधरी, उन्होंने ही अस्थाना साहब को बकायदा लेटर लिख करके, और वो भी कांग्रेस पार्टी के लेटर हेड के ऊपर ये शिकायत दर्ज कराई, और आज राहुल गांधी छाती पीट रहे, डेमोक्रेसी की हत्या हो गई। आप इस तरह से नहीं कर सकते। एक महीने पहले तक आप, आपके तमाम लीडर्स कांग्रेस पार्टी के दफ्तर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केजरीवाल के खिलाफ एक्शन की मांग कर रहे थे, चाहे वो आ, पवन खेड़ा हो, चाहे वो दिल्ली के तमाम लीडर हो, अजय माकन हो या संदीप दीक्षित हो, ये सारे लोग, ये सारे लोग एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केजरीवाल के खिलाफ कार्रवाई मांग रहे थे, क्योंकि original complainant Anil Chaudhary Congress party प्रदेश अध्यक्ष दिल्ली का। तो अब आप कंप्लेन भी करोगे, कार्रवाई होगी तो गिरफ्तारी भी होगी, और जब गिरफ्तार हो जाओगे तो आप कहते हो कि भाई हमारे ऊपर अत्याचार हो रहा है। तो कांग्रेस पार्टी की तो हालत यह है कि उनको समझ में नहीं आता है कि वो करे तो करे क्या, इधर जवाब दे उधर जवाब दे। ये होता है कि जब आपका लीडर विचारधारा विहीन हो, स्ट्रेटजी विहीन हो, जिसके सामने कुछ समझ, वो कोल्हू के बैल की तरह हो, जिसके सामने बस सामने जो है बस वही नजर आ रहा हो, तो ये आप इस तरह की गलतियां करते हैं। और आपने कल इतना ढिंढोरा पीट लिया कि भाई हम मिलने के लिए आएंगे, कांग्रेस पार्टी आम आदमी पार्टी के साथ खड़ी है, दिन भर कहां गायब हो गए? पंजाब में बवाल चल रहा है, पंजाब में कांग्रेसी कह रहे हैं भाई केजरीवाल के साथ नहीं जाएंगे, तो आपने अपनी स्ट्रेटजी बदल ली, तो फिर आपने वो काम पहले किया ही क्यों? तो ये राहुल गांधी की इमेच्योरिटी की वजह से ये इस तरह का, इसको कह सकते हैं कि अपने ही जाल में कांग्रेस पार्टी फंस गई।
बिल्कुल, जैसे कि राजीव सर सर ने समझाया कि कांग्रेस पार्टी ने ही कंप्लेन किया और आज वो केजरीवाल की आवाज पे चले जाते हैं कांग्रेस के कुछ नेता और समर्थन की बात करते हैं, गिरफ्तारी पर सवाल खड़े करते हैं। राहुल गांधी का स्टैंड भी कुछ क्लियर समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन ऐसे में सवाल ये है कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के बीच में अब राजनीति कैसी देखने को मिल सकती है?
देखिए, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की राजनीति पहले भी दिल्ली में जो थी वो अब भी वही स्थिति में पैदा कर दी है, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने पहले क्या किया, दो तीन दिन पहले तक आम आदमी पार्टी की तरफ से बार-बार कहा जा रहा था अपने नेताओं को कि देखो जहां-जहां कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे हम अपने संगठन का उपयोग नहीं करेंगे, उसे अगर किसी तरह एक आध सीट मिल गई तो हमारा भविष्य ही चौपट हो जाएगा। हम दोनों पार्टी के संगठन को एक नहीं कर सकते, कौन कब किधर चला जाए ये भरोसा नहीं है। तो इसलिए आम आदमी पार्टी के बारे में बताना, केजरीवाल का समर्थन करना, ये कांग्रेस की बाहर की रणनीति अलग है, अंदर की रणनीति अलग है। जितने पार्टी के नेता हैं जो अभी चुनाव आयोग में गए, चुनाव आयोग के पास एक डेलीगेशन लेके गए, देखिए अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो रहा है। भाई चुनाव आयोग के पास अधिकार है कि वो जमानत दिलवा दे, चुनाव आयोग के पास अधिकार है कि वो किसी की गिरफ्तारी पर रोक लगा दे। चुनाव आयोग का काम निष्पक्ष स्वतंत्र चुनाव करवाना है या किसी नेता को प्रोटेक्शन देना है। आप कोर्ट गए, आपको सुप्रीम कोर्ट से हाई कोर्ट से लेकर लोअर कोर्ट में हर जगह पर यह दिखाई पड़ गया कि चुनाव से लेना देना नहीं है किसी घोटाले के पर्दाफाश या किसी की गिरफ्तारी को लेकर। अब चुनाव आयोग से यह दिखाना है लोगों को कि हम चुनाव के समय हमारे नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है, इसीलिए क्योंकि हम मोदी से लड़ रहे हैं। लेकिन ये उल्टा दाव पड़ चुका है। दिल्ली के अंदर जिस तरीके से जश्न मनाया गया, ये तो पता चल गया है कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी से आम आदमी पार्टी को कोई फायदा नहीं होने वाला है। अगर फायदा होता दिखता तो अरविंद केजरीवाल खुद ही इस समय गिरफ्तारी के लिए ईडी के पास चला जाता, ये चैलेंज नहीं करता कि चलो 10 दिन जेल में रह लें, यहां पर एक आध सीट तो लोकसभा में मिल जाए। ये स्थिति इन पार्टी के नेताओं की है, लेकिन अंदर में बहुत कुछ चल रहा है इन पार्टी के नेताओं के बीच जो केजरीवाल को समर्थन कर रहे हैं, और इसलिए इन लोगों के बीच आपस में झगड़ा भी हो रहा है।
बिल्कुल, और समर्थन की वजह से ही कांग्रेस पार्टी में ही दो फाड़ की स्थिति देखने को मिल रही है। दिल्ली से तस्वीरें कुछ और आती है, कांग्रेस पार्टी पंजाब में विरोध जताती है। अब सबसे बड़ा यहाँ पे सवाल ये होता है कि दिल्ली में जश्न की बात सर ने की, दिल्ली में जश्न तो मनाया जा रहा है, पर क्या दिल्ली में ही कांग्रेस पार्टी के नेता छुपे छुपे जश्न मना रहे हैं, कैमरे के सामने कुछ और दिखाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, केजरीवाल जेल जाएगा, सबसे ज्यादा कोई अगर खुश होगा वो दिल्ली के कांग्रेस के लोग होंगे। मैं तो आश्चर्यचकित था, संदीप दीक्षित केजरीवाल के फेवर में बातचीत कर रहे हैं, कल तक गालियां दे रहे थे, और कम से कम इतना तो शर्म होना चाहिए था कि आपकी मां को, शीला दीक्षित को, जो दिल्ली की one of the best chief minister रही, जिन्होंने दिल्ली की पूरी तस्वीर बदल दी, उसको चोर, घोटालेबाज, पता नहीं क्या क्या नहीं कहा। पोस्टर छापा करता था केजरीवाल कि अगर शीला दीक्षित को वोट दिया तो घर घर गली गली आपकी बेटियों का बलात्कार होगा। ये इस तरह की घटिया हरकत करके वो राजनीति में आया, और आज आपका गठबंधन हो गया तो आप दबाव में आकर के राहुल गांधी के कहने पे आप जो है केजरीवाल के साथ खड़े हो जा रहे हो। केजरीवाल को कोई नहीं बचा सकता। राजीव ने बिल्कुल सही कहा, आप इसी के पास जा रहे हो, इलेक्शन कमीशन क्या कर लेगा? इलेक्शन कमीशन तो एक टीथलेस है, जहां तक ये क्रिमिनल मामला है।
क्या लगता है कि इलेक्शन कमीशन से मांग की गई है कि इस पूरे मामले में दखल दिया जाए, इलेक्शन कमीशन कोई एक्शन या कार्रवाई करेगा?
भाई एक्शन उसके पास कोई कार्रवाई नहीं, तो पॉलिटिकल मुद्दा बना रहे हैं। ये टूल किट गैंग तैयार हो गया, तमाम वामपंथी देश को ये जो टुकड़े टुकड़े गैंग, ये वाशिंगटन पोस्ट देख लीजिए, न्यूयॉर्क टाइम्स देख लीजिए, बीबीसी वाले देख लीजिए, ये सब करे हुए डेमोक्रेसी is dead. अब ये मुझे समझ में नहीं आता है कि पॉलिटिकल साइंस की इन लोगों ने कौन सी किताब पढ़ ली है। ये निरा मूर्ख लोग जो लंदन में बैठ के, न्यूयॉर्क में बैठ के हिंदुस्तान के एक्सपर्ट बन जाते हैं। ये बता दे कोई कि दुनिया के किस देश में भ्रष्टाचारियों को गिरफ्तार करने से डेमोक्रेसी की हत्या हो जाती है।
हम्म।
ये तमाशा कर रहे हैं
लेकिन इंटरनेशनल मीडिया का आपने जिक्र किया, हर जगह तो यही छपा है कि गिरफ्तारी गलत है।
भाई इंटरनेशनल मीडिया, क्योंकि ये दलाल लोग यहां बैठे हुए हैं। मैं तो बार बार इस बात को कहता हूं, चीन पाकिस्तान से ज्यादा बड़ा दुश्मन ये वामपंथी गैंग है जो हिंदुस्तान को डैमेज करता है।
हम्म। जी।
तो ये इनको एक कहावत है, मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन जिस हिसाब से देश के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है तो ये कहना पड़ेगा कि हाथी चले बाजार और कुत्ता भौंके हजार।
जी, जी।
ये लोग उसी कैटेगरी के लोग हैं, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी है। ये बीबीसी वाले अनपढ़ गंवार लोग ये हिंदुस्तान के बारे में नहीं बताएंगे कि डेमोक्रेसी कैसे चलती है देश के अंदर में।
बिल्कुल। राजीव सर, कांग्रेस का जो स्टैंड है केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर, उसमें भी दो फाड़ की स्थिति नजर आ रही है, जैसा कि इसके पहले भी आपने समझाया। दिल्ली में कुछ और हो रहा है और पंजाब में कुछ हो रहा है, लेकिन क्या इसका असर लोकसभा चुनाव में दिल्ली में देखने को मिल सकता है क्या?
देखिए, दिल्ली में जिस तरह की स्थितियां देखने को मिल रही है, आम आदमी पार्टी के कुछ कार्यकर्ता जो हार्डकोर कार्यकर्ता है, जो मोहल्ले की राजनीति करता है, वो भी अब सामान्य लोगों को जो आम आदमी पार्टी से जुड़े थे उसे समझाने में विफल हो चुका है कि अरविंद केजरीवाल ने घोटाला नहीं किया, वो ईमानदार व्यक्ति है। ये घर घर तक ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी पहुंचा दिया है कि देखो ये चिट्ठी, ये है समीर महेंद्रू, ये है अभिषेक बोइनपल्ली, ये है शरद कुमार, ये है दिनेश अरोड़ा, ये सारे जो लोग हैं इन लोगों ने बताया है खुल खुल कर कि देखो अरविंद केजरीवाल ने पैसे लिए हैं और ईडी की जो ये रिमांड कॉपी चल रही है, ये रिमांड की कॉपी अभी घर घर तक पहुंचेगा कि देखो ईडी के पास क्या-क्या सबूत है। तुम ये बोलते थे ना कि हमारे पास पैसे नहीं मिले, पैसे क्या, ये आजकल एक सामान्य बुद्धि का व्यक्ति भी जब भ्रष्टाचार करता है, जब गलत काम करता है, तो वो अपने घर में पैसा लेकर नहीं आता। इसलिए ईडी ने कहा है कि देखो ये पूरा का पूरा हवाला रैकेट चला रहा था, हवाला के जरिए पैसे की लेन देन हुई है। मतलब दिल्ली चुनाव पर प्रभाव अगर बहुत बड़ा पड़ना होता तो इसके लिए भारतीय जनता पार्टी पहले से तैयारी कर रही होती। ये तो मीडिया में भी खबरें चल रही है, कई जगह ये लोग बार-बार ये कहने की कोशिश कर रहे हैं, बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने गलत कर लिया फैसला लेकर कि यहां पर अगर ये अरविंद केजरीवाल जेल जाएगा, सहानुभूति वोट मिल सकते हैं, लेकिन तैयारी अलग है। अरविंद केजरीवाल के जेल जाने से न दिल्ली में कोई प्रभाव पड़ने वाला है और न ही पंजाब में कोई प्रभाव पड़ने वाला है। दूसरे जगह पर तो इन पार्टी के नेताओं के पास कुछ है ही नहीं।
जी धन्यवाद सर आप दोनों का बातचीत करने के लिए। तो लोकसभा चुनाव से पहले अरविंद केजरीवाल की जो गिरफ्तारी हुई है उसको लेकर विपक्ष के तमाम बड़े नेता सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन आपने जाना और समझा कि केजरीवाल की गिरफ्तारी से ना ही दिल्ली में कोई असर पड़ेगा, ना ही इसका नतीजों में कोई असर लोकसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। विपक्ष की तरफ से जरूर राजनीति की जा रही है। केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर तमाम विपक्षी गठबंधन के नेता सवाल खड़े कर रहे हैं। विपक्षी नेता चुनाव आयोग तक भी पहुंच गए हैं, लेकिन इसका कोई असर नहीं देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर विपक्ष को भी बहुत बड़ा झटका लगा है। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।